हेलो दोस्तों नमस्कार राज क्लास में आप सोकास स्वागत ही तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे हम लोग पॉलिटिक निक परवेश परिक्षा के जिसमें है यह मैत का तो हम पिछले क्लास में डिसकुस किये थे आज हम साइन्स यानि फिजिक्स का एक चेप्टर है क्या है प्रकास की प्रकिर्तिक तथा प्रवर्तन इसके बारे में देखेंगे निचर अफ लाइट एंड रिफलेक्शन तो फर्स्ट में आता है प्रकास होत सकते हैं प्रकास खालाती है इससे संब्धित कुछ पद है फस्ट में हावा या निरबात में प्रकास की चाल होता है तीन गुना दस के पावर आठ मीटर प्रति सेकेंड दुसरा है जल में प्रकास की चाल दू दस अमलब दू पांच गुना दस के पावर आठ मीटर प्रति से टाकरा कर जैसे एक सता है जब प्रकास कि इन किसी सता सचा कर आकर अन्यमीत रुप से विभिन दिसा में छितरा जाती है तो इसको क्या कहते है लिगता है उता है इसी कारण से सुरी hombres से देखने पर अकास का रंग कैसा दिखाई देता है तो नीला दिखाई देता है यानि प्रकास के प्रकिर्णन के कारण ही प्रित्वी से अकास को देखने पर उसका रंग नीला दिखाई देता है इसके वालत है प्रकास का प्रावर्तन reflection of light reflection of light होता क्या है प्रकास की प्रावर्तन होता क्या है तो दिखेगा जब प्रकास की किरन किसी सतह से टक्रा कर जिसे यह सतह है यह आती हुई किरने जब प्रकास की किरन किसी सतह से टक्रा कर लोट जाती है इस घटना को प्रकास का प्रावर्तन कहते हैं, यानि प्रकास जैसे यह एक सतह है, इससे प्रकास की किरन टकरा कर लोट गए, इसी घटनों को प्रकास का प्रावर्तन कहते हैं, यानि और जिस सतह से प्रकास की किरन टकरा कर लोट जाते हैं, उसको क्या कहते हैं, प्रावर्तक सतह, और प्रावर्तक सत से कहते हैं और अब एक तersonimus दूर जने वाले के इसको और प्रावर्ततित करन अभिनम्ग केInsan जब कहते हैं, इसके बाद है प्रकास का प्रावर्तित करन के दो नियम में होता है, फरस्ट में है आप्टितकिरन, प्रावर्त्त करन तथा आप्तन बिंदु पर डाले गया जो अभिनम्ग है, तिनों एक ही तल में होते हैं एक ही साइड में होता है दुसरा है आपतन कोन प्रावरतन कोन के बरावर होता है यापतन कोन का जो मान होता है वो प्रावरतन कोन के बरावर होते हैं यानि अर्थात एंगल यानि कोन आई बरावर कोन आड के बरावर होता है इसके बाद है समतल किसी बस्तु को अपना पर्तिविम देखने के लिए दर्पन की बस्तु की लंबाई की आधी होनी चाहिए जैसे किसी समतल दर्पन है इसकी बस्तु को पर्तिविम देखने के लिए इसको यह कोई बेखते है इसका पर्तिविम इसंबिखने के लिए इसकी अजिए इसके पांच फिड तो दर्पन कितना होना चाहिए इसका half guna आढ़ाइ फीट का होना चाहिए अगर जब एक तPro 5 फीट का है तो उसका पारति विम 11 प्रॉबट देखने के लिए दरपन कितना फिट का होना चाहिए ऑढ़ाइ फीट यानि आधी होनी चाहिए फिसट में है सेकेंड में है प्रतिवीम का अकार बस्तु के अकार का बरावर होता है जो प्रतिवीम है जिसका जो इसमें प्रतिवीम बनेगा वो बस्तु यानि बस्तु जितनी अकृति का हो जितनी लंबाई का हो उतनी लंबाई को उसकी अकृति भी बनती है यानि प्रतिवीम बनता है थ इसमें बस्तु के साफ एक्षिक चल कितना हो जाता है दो गुना हो जाता है यानि तू भी हो जाता है इसका समतल दर्पन से बनने वाली प्रतिविम्बो की संख्या यानि समतल दर्पन में बनने वाली प्रतिविम्ब की संख्या क्या है क्या है यदि कोई यानि कहा रहा है कि स समतल दर्पन जैसे कोई दो समतल दर्पन है इसके बीच इसके बीच कितनी प्रतिविम बनेगी पहले डिपेंड करता है कि यहां देखेंगे यदि दो दर्पनों के बीच का कौन थीटा हो यानि इसके और यह दो दर्पन है इसके बीच का जो कौन बनता है वह कितना थीटा द यह हमार एक फार्मूला है इससे फार्मुला यहां निकालेंगे जैसे कि हम कुश्चन देखते हैं यादी कोई दर्पन है यादी कोई दो दर्पन है इसका इसका बीच का कुण कितना है 90 डिग्री है तो कहागा इसमें कितने परतिभी माझा बढेंगे तो साथ बटा थीटा गड़ाव एक हेविए एमग्राव शायगा 300 सहर्ड तरह किता करना रखेंगे 90 कि मैने ऐसे संवंधर कुछ हरु हुआ स सरำ नकिन सिंधर कूरिम क्यों है तो समतलदर्पन से किसी वस्तू का पर्तिविंड कैसा बनता है यानि समतल दर्पन है उससे किसी बस्तू का पर्तिविम कैसा बनेगा तो बस्तविक तो बनेगा दुसरा नमर क्योशन है एक मनुस्त की लंबाई एक दसामलब 4 मीटर है तो उसको अपना पूरा परतिविम देखने के लिए दरपन की कम से कम कितनी लंबवाई होनी चाहिए, तो अभी हम संतल दरपन के कुछ महत्पन तत्में बताए थे कि अगर कोई बेखती 5 फिट का हो यानि प्मालते हैं 5 मिटर कहीं हो तो इसकी आधी लंबवाई की दरपन होनी चाहिए, यानि क्या जागा दरपन की लंबाई वराल मनुस की लंबाई बटा दू तो दरपन की लंबाई कितना है 1.4 यानि 1.4 बटा दू इससे इसको काटेंगे तो 0.7 मीटर एंसर हो जाएगा इसका तिसना नमर क्वेश्चन है क्या एक मनुस समतल दरपन से तीन मीटर प्रति सेकेंड की गती से दोर रही है यानि इस एक वो बैकती है समतल दरपन की ओर है यानि तीन मीटर प्रति सेकेंड की गती से दोर रही है वह अपने परतिविम के बैक से दूर भाग रहा हुआ क्या होगा किसरे निमिलिखित रंगों के प्रकास में से किस रंग का प्रकास का परकिनन सब से अधिक होता है तो निमलिखेत यानि स्वेत रंग में से, निमलिखेत रंग यानि सात रंग होता है, उसमें से किस रंग के प्रकास का प्रकिनन सबसे अधीक होता है, तो क्या हो जागा, बैगनी रंग का सबसे अधीक होता है, कुश्शन नमर पांच है, किस रंग के किनो का प्रकिनन सबसे क नेक्स्ट यानि छे नमबर है अकास निला दिखाई देता है किस के कारण यानि प्रकास के प्रकिर्णन के कारण होता है एक विधुत बल्ब को 60 डिगरी पर जुके हुए दो समतल दर्पन के बीच रखा जाता है तो इस बल्ब की कितनी परतिविम दिखेंगे यानि यह वो ब बल्ब की परतिविम कितनी बार दिखेंगे तो क्या है थीटा के फैलु कितना दिया है 60 रिगरी दिया हुए तो फामिल लागाएगे यानि नमबर यानि न ब्रावर 360 बटा थीटा माइनस एक यानि 360 बटा 60 थीटा का फैलु है माइनस एक है इससे यह छे बार में कर यानि छे मैनस एक वारीट पांच यानि उसका जो संख्या प्रतिमीम के संख्या कितना हो जाएगा पांच हो जाएगा कुश्चन नमर आठ देखते हैं यदि समतल दरपन को 10 डिगरी घुमा दिया जाए तो प्रवर्तित किरन कितना डिगरी घुमेगा तो हम मालू है यानि कि समतल दरपन में यानि एक बार घुमाते हैं यानि दोगुनी बेक से घुमता है क्यों जाएगा प्रवर्तित केर क्या हो जाएगा दो गुना 20 जिगरी पर घुमेगा एक क्वेश्चन है एक मोटर साइकिल यानि एक मोटर चालक पचास किलोमेटर प्रति घंटा के चाल से च मोटर साइके चल आए आपनी फ़ट चाव की बेक से चाल और समतल दरपन में बासाठी मेटर चार के पीछे की और की में देखता है का और की मोटर गडें के चाल किनके 10 एक परति घंटा कार की चल के नहीं 60 km प्रति घंता और इसका बेक क्या हो जागा दोनों को घाटाओ करेंगे कि नौगा 10 km प्रति घंता तो इसका दर हो जाएगा यहाँ दो भी होता है यहाँ दो गुना 10 यहाँ 20 km प्रति घंता थांक यू वेरी मच मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए झाल झाल